आइए, तैयार है अनुराग शाह बड़ी और Exclusive खबर के साथ। अनुराग, बताएँ क्या है बड़ी खबर आपके पास?
देखिए, विनिवेश से जुड़ी हुई बड़ी खबर है। जिस तरह से सरकार फास्ट ट्रैक पे आ रही है विनिवेश पे और IDBI Bank के विनिवेश को लेकर काफी चर्चा है, तो सरकार का मकसद है कि इस फाइनेंशियल ईयर के अंत तक जो है वो IDBI Bank के अंदर भी जो विनिवेश की प्रक्रिया को पूरा करना है उसको अंजाम दिया जा सके। और हमारे सोर्सेज से मिली जानकारी के मुताबिक अगले तीन हफ्तों के अंदर एक्सप्रेशन ऑफ इंटरेस्ट को है बुलाया जाएगा और इसके बाद जो है पूरी कोशिश है कि इस वित्त वर्ष के अंत तक इसको प्रक्रिया को पूरा किया जा सके। तो अब गणित क्या बैठता है IDBI का? IDBI Bank के अंदर LIC की हिस्सेदारी है उनचास परसेंट, सरकार की हिस्सेदारी है करीब छियालीस परसेंट। तो इसमें LIC के द्वारा जो है सरकार को एक नोट भेजा गया था, वित्त मंत्रालय को एक नोट भेजा गया है जिसमें कहा गया है कि जो नया निवेशक है जो IDBI Bank को खरीदना चाहेगा तो वो मैनेजमेंट कंट्रोल के साथ खरीदना चाहेगा। तो अगर सरकार वहां पर अपनी पूरी हिस्सेदारी बेच रही है यानी छियालीस परसेंट, तो LIC तैयार है छह सात परसेंट हिस्सा देने के अंदर और फिर वो मिला के इक्यावन परसेंट हिस्सा हो जाएगा। तो ये जो गणित को देखते हुए उम्मीद की जा रही है कि जिस तरह से LIC ने नोट बनाया है और सरकार को भेजा है और इसी पर आगे बढ़ते हुए जो इस वित्त वर्ष के अंत तक जो IDBI Bank के Divestment का जो प्लान है उस पर सरकार तेजी से आगे बढ़ रही है।
हम्म तो ना ही LIC के आईपीओ बट इवन IDBI का Divestment सर, ये बड़ी खबर आ रही है कि ऑलमोस्ट साइमल्टेनियसली लग रहा है कि ये दोनों डेवलपमेंट साथ में आपको होते हुए दिखेंगे। आ, कैसे देखें सर इस खबर को? और दोनों लिहाज से बड़ी इंटरेस्टिंग खबर है
ये बड़ी इंटरेस्टिंग खबर है। हाँ, बड़ी खबर है क्योंकि ये, आ, ये तो बड़ा काम हो जाएगा। और IDBI Bank वैसे तो Divestment के लिए तैयार ही है, उसमें कुछ ऐसा बचा ही नहीं जिसके लिए इंतजार करना पड़े।
जी। यस सर, बिल्कुल।
मतलब आ, सब कुछ हो चुका है, खाली दूल्हा ढूंढना बाकी है, है ना।
करेक्ट,
मतलब <laughs> मतलब आपने वो शादी की सारी तैयारियां कर ली, वैसा वाला है।
तैयारी हो चुकी है बस
तो IDBI के लिए तो बहुत ईजी है। और IDBI तो प्रॉफिट मेकिंग मेकिंग सबसे पहले पीसीए से बाहर भी आया था, ये तो आसानी से बिकेगा।
जी। हम्म
और दूसरी चीज क्या है, आप एक पर्सपेक्टिव में देखिए, लाइसेंस मिल कहाँ रहा है, किधर है लाइसेंस, है ना।
हाँ, नहीं मिल रहे हैं, करेक्ट
और कॉर्पोरेट्स को तो आरबीआई डायरेक्टली लाइसेंस देने के मूड में ही नहीं है, तो जिनको लेना है उनके लिए तो गोल्डन चांस है।
जी। गोल्डन चांस है जी, बिल्कुल।
IDBI अच्छा ब्रांड के साथ आ रहा है, राइट। सो सो मेरे ख्याल से और अगले तीन हफ्ते में अगर EoI आ जाता है, उस पर फैसला हो जाता है, तो बहुत ही जबरदस्त काम हो जाएगा।
हम्म
मुझे लगता है कि ये आ, मार्च के पहले पहले अगर करते तो इसमें है ना सबसे बड़ी चीज है कि एक स्ट्रांग मैसेज जाएगा कि हाँ जो कंपनियां सब कुछ सब तरीके से तैयार है Divestment के लिए, उसको आप कर रहे हैं, ये बड़ी चीज है।
हम्म उसको आप कर रहे हैं, करेक्ट सर।
जी
सर, इसमें पेच यही पड़, पड़ रहा है। हमने कई सारे बैंकर्स से और बात करी, जो भी नए निवेशक आना चाहते हैं वो मैनेजमेंट कंट्रोल के साथ लेना चाहते हैं। तो अभी जो दोनों बड़े निवेशक हैं, सरकार और LIC, LIC के पास उनचास परसेंट है, सरकार के पास छियालीस परसेंट है। तो यहां पर जो एक कॉम्बिनेशन बन रहा है कि सरकार अपनी छियालीस परसेंट हिस्सेदारी दे और सात आठ दस परसेंट तक LIC दे, तो जो नया निवेशक है वो इक्यावन परसेंट से ज्यादा हिस्से के साथ IDBI Bank को खरीदेगा और मैनेजमेंट कंट्रोल के साथ खरीदेगा। तो ये पेच यही है और इसको इस पे सरकार भी काम कर रही है कि किस तरह से जो एक्सप्रेशन ऑफ इंटरेस्ट में ऑफर किया जाए जहां पर नए निवेशक के लिए मैनेजमेंट कंट्रोल को भी कर लेने का मौका हो।
हम्म इसमें दीप एक चीज और भी है, IDBI Bank के लिए तो खैर ये अच्छा ही है।
हम्म।
एक बार जरा मैं IDBI Bank पर राय लूं, और उसके अलावा एक और स्टॉक के लिए भी अच्छा है।
जी।
आ, पहले IDBI Bank के चार्ट पे राय ले ली जाए।
हम्म।
सुमित जी जरा चार्ट देखिए, पहले इस पे राय दीजिए आप।
अनिल जी, IDBI Bank के अंदर मेरे को लग रहा है कि पोजीशंस तो होल्ड करके चले, कोई भी डिप आता है तो इसमें खरीदारी करें। IDBI Bank अभी एक रेंज में चल रहा है जिसके अंदर जो नीचे का सपोर्ट बना हुआ है चौवालीस रुपए से लेकर पैंतालीस रुपए तक का, और ऊपर में जो रेजिस्टेंस बना है वो चौवन रुपए से लेकर पचपन रुपए तक का। तो ये इस रेंज के अभी लोअर बैंड से स्टार्ट कर रहा है ऊपर का मूव, तो स्टॉक के अंदर खरीदारी करें। यहाँ से इमीडिएटली ऊपर में चौवन से पचपन रुपए तक का मूव तो शॉर्ट टर्म में ही देखने को मिलेगा, और पोजिशनली इसके ऊपर के लेवल IDBI Bank के अंदर देखने को मिलेंगे।
तो ये, ये बड़ी चीज है यहाँ पर, आ, स्टॉक के लिहाज से बड़ा एक्शन होता दिखा है। एक और बड़ी बात जो मैं बोल रहा था वो ये है कि अगर IDBI Bank का Divestment अलग से हो जाता है तो कल जो हम बात कर रहे थे कि LIC की अगर दो कंपनियां हैं, दोनों हाउसिंग फाइनेंस में, तो एक को या तो बंद करना पड़े
जी। हम्म।
बिल्कुल
हम्म।
या दोनों को मर्ज करना पड़े, क्योंकि दोनों सेम बिजनेस में नहीं रह सकते जो गाइडलाइंस के हिसाब से।
नहीं रह सकती। ये आरबीआई ने इसी शर्त पे मंजूरी दी थी।
करेक्ट।
तो अगर विनिवेश हो जाता है तो फिर कोई दिक्कत ही नहीं रहेगी।
तो फिर तो LIC हाउसिंग के लिए भी अच्छी बात है,
करेक्ट, बहुत बड़ी पॉजिटिव,
अच्छी खबर है, सही बात है।
है ना। तो LIC ओ आठ परसेंट ऐसे ही ऊपर, ओ हो हो, खैर आठ परसेंट तो इसलिए भी ऊपर हो सकता है कि गिरा भी था।
बहुत बड़ी पॉजिटिव, तभी भाग रहा है, आठ परसेंट हो गया। हम्म। कल गिरा भी था, इतना ही गिरा था।
हाँ, बट ये LIC हाउसिंग के लिए भी अच्छी खबर है कि उनको अब वो Divestment करने की हड़बड़ी और जल्दबाजी नहीं रहेगी जो पहले अदरवाइज हो सकती थी, या फिर मर्जर करना हो या फिर आपको कुछ और सोचना हो कि क्या करें क्या नहीं करें।
बिल्कुल बिल्कुल। हम्म।
तो मेरे ख्याल से इनडायरेक्टली LIC हाउसिंग फाइनेंस के लिए भी अच्छी खबर है ये। तो ये दोनों ही, अ, कंपनियों के लिए, IDBI के लिए, LIC हाउसिंग फाइनेंस।